Hello friends, welcome to our YouTube channel civil services dream. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग जनरल स्टडी में ENVIRONMENT के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आइए इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शंस हैं आइबुप्रोफेन, एसिटामिनोफेन, एस्प्रिन या फिर डाइक्लोफेनेक। क्वेश्चन वन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी डाइक्लोफेनेक। देखिए, डाइक्लोफेनेक जो है वो एक दर्द निवारक दवा है जिसका उपयोग पशुओं और मनुष्यों के लिए दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। डाइक्लोफेनेक दवा के उपयोग के दौरान यदि पशु अगर मर जाता है और उस मरे हुए पशु का मांस गिद्ध एक बार भी अगर उसे खा लेता है तो उसकी तुरंत ही उसकी मतलब उस एक ही बार में उसकी मृत्यु हो जाती है। इस दवा के प्रभाव से वर्तमान में लगभग सत्तानवे प्रतिशत गिद्ध प्रजातियां विलुप्त हो चुकी हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन वन का सही आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन टू में है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय स्थित है। ऑप्शंस हैं एम्स्टर्डम में, कैनबरा में, ओटावा में या फिर नागासाकी में। क्वेश्चन टू का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए एम्स्टर्डम में। ग्रीन पीस पर्यावरण चेतना का विश्वव्यापी आंदोलन है। ठीक है, और इसकी स्थापना 1971 में कनाडा के वैंकूवर, कनाडा का जो वैंकूवर है वहाँ पर इसकी जो है स्थापना हुई थी और तत्कालीन रूप में यह अमेरिका के अलास्का में नाभिकीय हथियारों के परीक्षण का विरोध करने के लिए ये बनी थी, किंतु बाद में इसका जो है उद्देश्य व्यापक रूप से पर्यावरण की सुरक्षा के लिए हो गया और इसका मुख्यालय जो है वो नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में स्थित है। ठीक है, नीदरलैंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में है वैश्विक उष्मन, वैश्विक ऊष्मन जो होता है उसके फलस्वरूप निम्नलिखित में से किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ रही है? ऑप्शंस हैं केवल चक्रवातों की, केवल तूफानों की, केवल बवंडरों की या फिर उपरोक्त सभी की। तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो इसमें जो है पूछा गया है कि किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ रही है, तो इसका क्वेश्चन थ्री का जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। यानी ग्लोबल वार्मिंग के फलस्वरूप केवल चक्रवात और तूफान, बवंडर, ये तीनों ही की घटनाएं जो हैं उनमें उनकी बारंबारता में और उनकी प्रचंडता में बढ़ोतरी हो रही है। क्षोभ मंडल में पृथ्वी की सतह के करीब के वातावरण के औसतन तापमान में वृद्धि को ही भूमंडलीय तापमान कहते हैं, जिसके कारण वैश्विक जलवायु जो होती है वो प्रतिरूप में परिवर्तन परिलक्षित हो जाता है। मतलब वैश्विक जलवायु की जो उसका जो रूप है उसमें चेंजेस होने लग जाते हैं। इस इनमें बढ़ता इनमें क्या क्या होता है कि जैसे समुद्र का स्तर बढ़ जाता है और प्रचंड तूफान आते हैं, बर्फ़ और हिम में कमी आती है, जहाँ जहाँ बर्फ़ है वहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो है वहाँ की बर्फ़ पिघलने लगती है और वर्षा एवं हिम पैटर्न में बदलाव आने लगता है, जिसकी वजह से चक्रवात, बवंडर और इस तरीके की जो है तूफानों की जो बारंबारता और प्रचंडता जो है वो बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर में है, निम्नलिखित में कौन स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है? ऑप्शंस हैं जैव मंडल आगार, वनस्पतिक बाग, राष्ट्रीय उद्यान या फिर पवित्र उपवन। तो क्वेश्चन फोर का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी, वनस्पतिक बाग। स्व स्ववासन जो संरक्षण विधि है इसके द्वारा एक विशेष क्षेत्र में एक साथ कई प्रजातियों को संरक्षित किया जाता है और स्वस्थान जो है उनके संरक्षण के अंतर्गत देश में राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, आरक्षित जैव मंडल और पवित्र उपवन वगैरह जो हैं वो सब इनके मतलब आदि का निर्माण इनके द्वारा किया जाता है। उल्लेखनीय यहाँ पे जितना भी दिया गया है, जैसे यहाँ पे जो वनस्पतिक बाग दिया गया है वो नहीं है, ठीक है, और बाकी जितनी भी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं वो सब स्ववासन संरक्षण रणनीति के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में दिया गया है, भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity NCMB किस शहर में स्थित है? ऑप्शंस हैं भावनगर में, जामनगर में, मुंबई में या फिर पुडुचेरी में। क्वेश्चन फाइव का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी, जामनगर में। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity ये जामनगर में स्थित है और यह केंद्र तटीय क्षेत्रों की जैव विविधता की सुरक्षा के लिए सार्वजनिक निजी साझेदारी मोड में स्थापित देश का पहला शोध संस्थान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में दिया गया है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, दो स्टेटमेंट हैं। यहाँ पे एक कथन दिया गया और एक उसका कारण दिया गया। कथन में क्या है, भारत में जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव बढ़ रहा है। जलवायु परिवर्तन जो हो रहा है उससे सामाजिक तनाव बढ़ रहा है। कारण उसका ये दिया गया है कि मौसम की चरम दशा की बारंबारता एवं तीव्रता से खाद्य सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ेंगे। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनना है। तो ऑप्शंस क्या हैं, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही, ए का सही कारण है। ए तथा आर दोनों सही है लेकिन आर ए का सही कारण नहीं है। ए सही है किंतु आर गलत है, ए गलत है किंतु आर सही है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा?
क्वेश्चन सिक्स का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए का सही कारण है। देखिए यहाँ पे कथन ए जो दिया गया है, भारत में जलवायु परिवर्तन से सामाजिक तनाव बढ़ रहा है, ये बात तो सही है, सामाजिक तनाव बढ़ रहा है क्योंकि जलवायु परिवर्तन के कारण कृषि और जितनी भी जो है चीज़ें हैं वो सब प्रभावित हो रही हैं, जिसके द्वारा सामाजिक तनाव बढ़ रहा है। ठीक है, दूसरा यहाँ पे कारण दिया गया है कि मौसम की चरम दशा की बारंबारता एवं मौसम की जो चरम दशा है वो बार बार चेंजेस, उसकी जो है सिचुएशन में इसमें चेंजेस आना और उसमें तीव्रता से खाद्य सुरक्षा पर, खाद्य सुरक्षा जो है उस पर गंभीर प्रभाव पड़ेंगे। ठीक है, तो ये दोनों ही जो कारण है वो कथन ए को जो है यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा है। क्वेश्चन सेवन में है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है? ऑप्शंस हैं चंदौली राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान या फिर दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। तो क्वेश्चन सेवन का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन सेवन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान हेली राष्ट्रीय पार्क था जिसे 1936 में बनाया गया था। हेली राष्ट्रीय उद्यान को 1936 में बनाया इस, सॉरी स्थापित किया गया था। इसी पार्क का नाम वर्तमान में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है जो कि नैनीताल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में है रानी झांसी समुद्री राष्ट्रीय पार्क की स्थापना हुई थी। ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ चौरानबे में, उन्नीस सौ पंचानबे में, उन्नीस सौ छियानबे में या फिर उन्नीस सौ संतानबे में। क्वेश्चन एट का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियानबे में। रानी झांसी समुद्रीय राष्ट्रीय पार्क बंगाल की खाड़ी में स्थित भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है जिसका उद्घाटन सन उन्नीस सौ छियानबे में किया गया था। ठीक है, तो क्वेश्चन एट का सही आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन में दिया गया है निम्नलिखित में से कौन से जलवायु परिवर्तन के प्रमुख कारक हैं? यहाँ पे देखिए, जीवाश्म ईंधन का अधिकाधिक प्रज्वलन, तेल चालित स्वचालित की संख्या विस्फोटन, सौर धधक के में वृद्धि या फिर अत्यधिक वनोन्मूलन। नीचे दिए गए कूट द्वारा सही उत्तर चुनना है। तो यहाँ पे ऑप्शंस में दिया गया है केवल दो और तीन, केवल एक दो और चार, एक दो तीन और चार, केवल एक और चार। क्वेश्चन नाइन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन एक दो और चार, ऑप्शन बी, केवल एक दो तथा चार। तो देखिए इसमें पूछा गया था जलवायु परिवर्तन के मुख्य जो प्रमुख कारक हैं वो कौन कौन से हैं। पहला जो यहाँ पे दिया गया है जीवाश्म ईंधन का अधिकाधिक प्रज्वलन, इसके द्वारा भी जो है जलवायु में परिवर्तन होता है। सेकंड दिया गया है तेल चलित स्वचलित जो, जो है स्वचलितों की जो संख्या है उसमें विस्फोटन, ये कार बस वगैरह जो होती हैं इनके इनकी जब तादाद बढ़ती जा रही है उससे भी जो है जलवायु परिवर्तन होता है। ठीक है, उसके बाद है फोर्थ में दिया गया अत्यधिक वनोन्मूलन, वनों के कटने की वजह से भी जो है जलवायु प्रभावित। बाकी यहाँ पे जो दिया गया है सौर धधक में वृद्धि, इंक्रीजिंग सोलर फ्लेयर्स जो होते हैं, इनसे जो है जलवायु का ये मतलब जलवायु परिवर्तन का ये प्रमुख कारक नहीं है, बाकी जो है तीनों दिए गए हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन टेन में है निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकीय तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है? ऑप्शंस हैं उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, शीतोष्ण पतझड़ वन या फिर रेगिस्तानी झाड़ियाँ। क्वेश्चन टेन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। यहाँ पे जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं उनका ये बताया गया है कि पारिस्थितिकीय तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है, क्योंकि जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं वो एक ऐसा क्षेत्र है जो भूमध्य रेखा के दक्षिण या उत्तर में लगभग 10 डिग्री अक्षांश के भीतर होता है। ये एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका, मैक्सिको, प्रशांत द्वीप, इन सब में जो है ये पाए जाते हैं। और धरती पर रहने वाले सभी जितने भी पशु प्रजातियों की आधी संख्या इन वर्षा वनों में रहती है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि इन वनों में पौधों का जो जैविक पदार्थ है वहाँ वो यहाँ पे अधिक होता है। ठीक है, तो आज की वीडियो हमारी यहीं पे ही एंड होती है। Thanks for watching.